अब कई बार लड़की की फर्माईश पूरी हो जाती है और उसे आगरे का घागरा मिल जाता है लेकिन कई बार उसे अपने पिया की प्रेम की चुनरिया ओड़नी पड़ती है जिसे वे ओड़कर मेला देखने के लिए जाती है पर ऐसे में वो अपने रसिया को ताना कस्ती है अब ये ताना कोई तेज कटार नहीं होता ये तो एक छोटी सी प्यारी सी शरारत होती है जिसमें वो अपने पिया को कहती है कि अब मैं आपकी प्रेम की चुनरिया को पहन के मेला तो देखने जाऊंगी लेकिन वहाँ पर मैं दो पैसे की सास खरीदूंगी अब वो अपने पिया अपने बलम को इतना सस्ता नहीं मानती इसलिए वे अपने बलम को पूरा रुपे दो धिली में खरीदेगी अरे मैं तोड़ चुनरिया जाउंगी ले में अरिरी मैं तो ओड़ चुनरिया जाओंगी मेले में अरिरी मैं तो सैल करूँगी बैलों के खेले में अरिरी मैं तो सैल करूँगी बैलों के खेले में अरिरी मैं तो ओड़ चुनरिया जाओंगी में अरिरी मैं तो सैल करूँगी मैं तो सैल करूँगी बैलों के खेले में अरिरी मैं तो बाला में खरी दूँगी मैं तो बाला में खरी दूँगी बैलों के खेले में वही यह थेले में अरिरी मैं तो ओड़ चुनरिया जाओंगी मेले में अरिरी मैं तो सैल करूँगी मैं तो सैल करूँगी बैलों के खेले में दो पैसे का देवर खरी दूँगी मैं तो बाला में खरी दूँगी में अरिरी मैं तो ओड़ चुनरिया जाओंगी मेले में अरिरी मैं तो सैल करूँगी बैलों के खेले में दो पैसे की नंद खरी दूँगी में अरिरी मैं तो बाला में खरी दूँगी में अरिरी मैं तो ओड़ चुनरिया जाओंगी मेले में अरिरी मैं तो सैल करूँगी बैलों के खेले में अरिरी मैं तो सैल करूँगी मेलों के खेले में झाल